आपका पाहट प्रबात में आपके साथ मैं हूँ अंशली भंडारी और रोख करेंगे इस बीचारी एक बड़ी खबर के और बड़ी जानकारी आ रहे हैं वह आपको बता दें शिमला में आज से विंटर कार्निवल शुरू होने जा रहा है ये बड़ी खबर कार्निवल का प्रटकों के मनोरंजन के लिए खास इंतजाम यहां पर किये गए हैं प्रटकों में आज से विंटर कार्निवल शुरू होने जा रहा है खास इंतजाम इसको कर किये गए हैं रिज मैदान पर लगेगी महानाटी तो प्रटकों के मनोरंजन के लिए खास इंतजाम रिज मैदान में किये गए क्रिसमस और निउएर सेलिब्रेशन याद्गार बनेगा जो कि हर साल क्रिसमस के मौके पर बनाया जाता है शिमला में विंटर कार्निवल शिरुवात आज से ओरे जा रही है रिज मैदान पर महानाटी लगेगी इसको लेकर पूरे बंदोबस तैयारियां कर ली गई है रिज मैदान और दूर दूर से सेलानी खास तौर पर क्रिस्मस और न्यू येर पर इस विशेश विंटर कार्निवल को देखने के लिए आपर पहुंशते हैं इस बार भी ठीक वैसे ही परिटकों के भीर जो है वो देखने को मिल रही है और ऐसे में प्रसाशन पूरी तरीके से अलर्ट बना हुआ है हालकि कई जगों पर जाम के खबरें भी आ रही है क्योंकि काफी संक्या में जो परिटक हैं वो यहाँ पर पहुंच रहे हैं देश भर से शिमला पहुंच रहे हैं कमाम परिटक मनोरंजन के लिए भी इस बार जो खास इंतजाम है वो यहाँ पर किये गए हैं कार्निवल का शुबारम सियम सुखू करेंगे रॉबिन शर्मा समभादाता हमारे साथ इस भी जुड़ गए हैं जाजानकारी के साथ इस ख़बर पर रॉबिन क्रिस्मस और न्यूएर सेलिबरेशन को लेकर खासकर रिज मैदान में किस तरीकी की रॉनकार्ज देखने को मिल रही है और खासकर विन्टर कार्निवल की शुरुआत जो आगाज है वो भी हो गया हाथ से इसको लेकर तमाम तयारियां हैं इसको लेकर पहले से शुरू हो गई थी हाला कि इस बीच विदान सवा का शीद का लिन सतर था तो इस दोरा भी जो है शिमला में तयारियां जोरो पर थी ताक्ट पूरी पुरी रिज है में इसके लावा मुडूरूर का इसको पूरन सजाएगा है और अलग-अलग सीक्टर्स में बाटा गया है लेकर महापौर, शिम्ला उनक्युष सब्सक्टरिय है अलग-अलग आलग एक जग़ा पर देख पाएं इसके लावा जो भी मेदान है, वहां पर कुछ सास्किती कारेकरम भी क्या जा रहे हैं ओपन जो टेज है, वो भी नहाद पर बनाए गया है ताकि किसी भी तरह केər सास्किती कारेकरम है, वो भी यहाद लोफ़ उता सकते हैं परेटगों की बाद की जाए तो लिज़िड motherfवारी के जा गुश बरह-प़ारी और बार। तिरे जो है वो बढ़ती हुई नजर आ रही है जी अगर आप देखें तो शिमला खास तौर पर विंटर के लिए ऐसे भी जादा क्यूंकि परेटकों की जो आमद है वो बढ़ती हुई नजर आती है तो ऐसे में निश्ची तौर पर जो प्रशासन है उसके लिए भी चुनौ होती है लेकिन जिस बीच यहां पर जो पिंटर का नेमल कायोजन किया है ऐसे में प्रशासन की चुनौती भी बढ़ती हुई नजर आ रही है इसी की को मते नजर रखते वज़े शिमला प्रशासन है शिमला पुलीस है उसके उसे भी जो पांस से छे सेक्टर में पूरे शिम उसके लिए भी यहां पर जो है अत्रिक्त पुलिस बल्द देनाद किये गए हैं ताकि चाहे ट्राफिक की बात हों चाहे किसी भी तरह की जो अन्होनी है उसको यहां पर होने से रुका जा सके इसके लिए पुलिस भी हाला की चौक चौकमन भी यहां पर नजर आ रही है फै बिल्कुल रॉबिन हलाकि इस दोरान जो परटन वेवसाई है उसको काफी अच्छा फाइदा या पर देखने को मिल रहा है पिछले साल के मुकाबले क्योंकि काफियत तक सेलानियों की भी इरचों है वो यहां पर उमड रही है बिल्कुten अच्छा अपम Wouldn बिल्कुल सिही बात कहिया है कियूकि जब बरसाद के समय मैं आप श्माचल प्रडेशन खास पर पर श्मला में जिस civरा का बर्साद ने कहर पर पाया उसमें काफी जो प्राटक हैं उन्हों में भी फैपेदा किया जिसके बाद जो श्मला की जो ख हिमाचल प्रदेश में बनता हुआ नजरा रहा है उसके ये उमीद भी जूरूर बनी है कि जो प्रेटम है उसका जो सहला नहीं है उनी कि आमद प्रदेश के अलग-अलग इलाखों में फास पर पिश्मिला जैसे शत्रों में बढ़ेगी जिसका सीधा-सीधा फाइदा जो है प्रेटन कारोबार से जुड़े वियन लोगों को होगा ताकि जिस प्रेटन की जो कारोबार से जुड़े जो लोग है वो जो एक मार छील रहे थे उससे एक विरूर एक मिजाद मिलेगी और आने वाले दिनों में हेमाचल प्रदेश का प्रेटम गजार फिर से जो सह यहाँ पर होने जा रहा है कार्निवल का शुबारम करेंगे मुख्यमंत्री ठाकुर्शक्विंदर्चिंग सुकू आगे बढ़ेंगे कौर बड़ी खबर क्यों रोकरेंगे बड़ी जानकारी आ रही है उना से आपको बता दे शौक्टर 2023 का आठवा अंतराष्ट्रिय संभेलन ये इस वक्की बड़ी खबर्शी अनसुकू के सलाकार ने इसका शुबारम किया है स्वाप क्प्यूटिंग से चम्मंद्र संभेलन का ये शुबारम किया गया है विबिन संसाओं के प्रोफसर इसमें मौजूद रहे 26 दुसंबर तक जारी रहेगा ये सम्हीले में जो उना है ये एक प्रिमेर इंस्ट्यूशन है हमारे स्टेट है मातल प्रदेश का और आज इनकी सोक्ता टेकनिकल कॉंफरेंस थी इन्टरनाशनल कॉंफरेंस थी उसका भाग लेने का मुझे मौका मिला है तो हजार चौदा में ये सांक्शन हुआ था और स्टेट कबमेंट हमें फानाशनल कॉंट्रिशन के साथ साथ लांड की भी कॉंट्रिबूशन स्टेट के लिए दी है और पूरे देश के जो विद्यारती हैं ये इस इंस्ट्यूशन में पढ़ते हैं और अभी मैं एक और बाद बताऊं कि हमने क्योंकि जो हमारे प्रदेश की स्टूडेंस क्योंकि ये स्टेंट्रि इंस्ट्यूट है और जैई से भरती होते थे तो हम स्टेट गवर्मेंट ने ये मुख्यमंतरी और मान्यूप मुख्यमंतरी जी ने देखा है कि कैसे जो हमारे हमारे प्रदेश का युवा है उसे इस इंस्ट्यूशन का भरपूर फायदा मिल सके तो ट्रिपल आई टी भी जल्द ही यहाँ पे एक बिल्डिंग इन्हें मोहिया करा कर जो है मास्टर प्रदेश की युवा है उन्हें भी जो है कोर्सित मोहिया करा आए जाए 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 पांगी किलार रूट पर खाई में गिरी गारी बड़ी खबार गेहरी खाई में गिरने से तीन लोगों की मौत ये दर्दना खाथसा हुआ है तीन रित्कों में एक महिला भी शामिल है तो पांगी से कुलू की ओर जा रही थी ये गारी जिस दौरान यहाथ से का शिकार हो तीन रित्कों में एक महिला भी शामिल है जो जानकारी आ रही है पांगी से कुलू की ओर जा रही थी ये गारी जिस दौरान यहाथ से का शिकार हुई है तो दर्दना खाथसा पांगी किलार रूट पर हुआ है गेहरी खाई में गिरने से तीन लोगों की मौत हो गई है ती चमबा से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है पांगी के लाड़ रूट पर खाई में गिरी गारी यहादसा हुआ है वज़ा भी तक सपस्ट नहीं हुपाई है हादसे के वज़ा क्या रही तीन विर्त को में एक महिला भी शामिल है काल में सवार पांगी से कुलू की ओर जा रही थी गारी जिस दोरान हादसे के शिकार हुए चमबा से इस वक्त की बड़ी खबर बड़ी जनकारी आपको बता रहे हैं पांगी के लाड़ रूट पर खाई में गिरी गारी तो खाई में जो गारी है वज़ा गिरी गहरी खाई बताई जो आ रही है तीन विर्त को में एक महिला भी शामिल है बड़ी खबर आपको बता रहे हैं चमबा से इस वक्त की बड़ी और एहम जनकारी आ रही है खबरों में आगे बढ़ेंगे उतर आपको बतादे कि विलासपूर में दो दिवसिये 49 स्वा राजजिस्तरी युवा उसव शुरू हो गया है और इस स्वा उसव में सदर के पूर विधायक का बंबा ठाकुड ने बतार मुक्यतिती शर्कत की मुक्यतिती बंबा चाकुड ने दीप रजुलित कर उत्सव का आगास किया साथियस युवा उत्सव में प्रदेश के दजलों के खरीब चार्ज़ों पचास सा प्रतिभागी भाग ले रही है वहीं आपको बता दे कि गेल अधिकारी रविशंकर मुक्यतिती को शॉल और टोपी और स्मृति चंदे कर सम्मानित किया और इस युवा उत्सव में विभिन सांस्कुरत एक प्रतियोगिताई होंगी आज युवा सिवाधिल युवा के माध्यम से तानीश वी राजयस तरिया व्रुथ कर्टिवल का शुवरम होने जा रहा है जो कि आज और कल दिनाख 24 और 25 तारिक को रहेगा ये 25 तारिक को हमारा हो जाएगा और इसमें हमारे विभाग के दुवारा गुरूप सॉंग सॉलो गुरूप सॉंग मुजिक सॉलो इसके लिए मैं युवा सिवा खेल विभाग अधिकारी जिलक दियरास्पूर रभी शंकर जी का करनेवाद करूगा कि जिनों ने इतने शॉन फाइब में इस फेस्टिबल क कराने का समब हो पाया उधर राकिरतपूर नेरचौक का फोरलीन पर सापित टूल टेक्स बेरियर पर तैनात कंपनी के करमचारियों की लापरवाही लोगों की जेप पर डाका डाल रही है लोगों के बाहन उनके घरों पर खड़े हैं और उनके फोन पर टूल कटने का या मेसज आ रहा है ऐसे ही एक मामला सुन्दनगर के दरसल गुर्बचन सिंग के साथ भी पेश आया लगातार हो रही लापरवाही से लोगों में काफी आकोश है वहीं लोगों ने परिवार मंत्री नितिन गटगरी से मामले का संग्यान लेनी के मांग की है साथी टोल प्लाजा पर कारे करने वाले कंपनी करमचारियों के खलाफ कारवाही के मांग की गई है मुझे कल सामको सात बजकर पचास मिन्ट पर मेसेज आया कि आपके फास्ट एक से एक सो पचास रुपए काट लिए गया है जबकि मेरी गाड़ी और मैं घर पर ही था यह आम लोगों के कई आदमियों से सिकायत मिल रही है मेरा केंदरिया भूतल परिवन मंतरी सिरी गड़करजी से निवेदन है कि वो इस बारे में खुद संग्यान ले और मामले की चान बीन कराएं तथा लोगों को लुटने से बचाया जाए अधर आपको बतादे कि मंडी में बरसाथ के सीजन के दोरां दरसल भारी बारिश के कारण आई आपता से पच्ची स्कूल पूरी तरह से श्रतिक रस्त हुए है इन में से कुछ स्कूल तो धार्मिक सालों सहीता नीच्वी भवनों में चलाय जा रहे हैं जबकि कुछ स्कूलों के लिए कहीं पर भी जगा ना मिलने के कारण बच्चे खुले आसमान और तमों के नीचे सिक्षा ग्रेंड कर रहे हैं स्कूल प्रवंधन समिती ने सरकार से जल से जल स्कूल का भवन बनाने के मांग की है ताकि बच्चों को पढ़ाने में दिक्कतों का सामना ना करना पड़े पूल में जो अभी यहां जैसे यह बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन का काम है यह बिल्कुल धीमा है इसमें सरकार का कोई ध्यान नहीं है और स्थानिया लोग यह हम लोग यह चाहते हैं कि यहां जो है अच्छी तरह से दोबारा जैसे भी पेच्छे कहा गया था कि यहां फैबरिकेटिड जो है बिल्डिंग का कंस्ट्रक्शन का निर्मान किया जाएगा वो जल्दी से जल्दी हो कि मेरे ख्याल में मुझे लगता है कि अभी पीछे कुछ एक प्रयासों से जो स्कूल के नाम जमीन भी हो गई है और सारा यहां जल्दी से जल्दी यहां करनी की जुरूरत है और ताकि बच्चों का जो है पढ़ाई ठीक डंग से सुचार रूप से हो और आने वाले टाइम है यहां जो अभी बोर्ड के एक्जाम भी होंगे बच्चों के जो एक्जाम होंगे तो उसमें बभारी दिक्त आएगी और सब बच्चों के लिए बड़ी मुश्किल है सरकार से मांग रहेगी जैसे कैसे जल्दी से जल्दी इस पर ध्यान दिया जा और हमें कुछ पैसा महाया करवा के डिपार्टमेंट लिए किसी भी तरह से यहां स्थाई या अस्थाई तोर पे कुछ एक शैड बना अब देश भर में लगातार तूल पकरता जा रहा है दरसल सांसों के निलम्बन पर चंबा में कॉंग्रेस पार्टी ने बीजेपी पार्टी की दमनकारी नीतियों के विरोध में जमकरधना प्रदर्शन किया इस मौके पर कॉंग्रेस पार्टी के जिला अध्यक्ष कमल ठा चंबा और साथ में हमारी पुलो कॉंग्रेस कमेटी मेट. हमारे प्रवुकता हनडा जी और हमारे गिला कॉंगरस कमेटी के सबी मानिय सदस्या यह महला कॉंगरस कमेटी की हमारी प्रद्धान उनके मानिय सदस्या हम सब लोगों ने यहाँ आज जो 146 थमिंदें किये मोधी सरकार ने धना प्रच्छन किया यह विल्कुल ताना शाही रुईया और हिक़लत का रुईया है कि हमारे शांस्तों को निलिम्बत का जाय है दोनों हमारे राजया जबां से भी और लोगजबा से भी 140 सांसर को निलिम्बत कर दिये गए हैं ये एक ऐसा संदेशा है कि यहां हर तवर्ष में लोग तंतर इससे पहले कभी भी ऐसा काम या इतने सांसत निलमबन नहीं किये गए ये मैं समझता हूँ कि लोग तंतर की अश्या है और जब तक ये सांसत का निलमबन वापस नहीं लिया जाता हमारी कॉंग्रेस पार्टी जो देश हमारे आईक मान के होंगे उसके अनुसार हम धरना परदर्शन करते रहेंगे और चली से के साथ पहार प्रभात की खबरों में अभी के लिए फिला लेता है वक्त एक छोट सब्रेका